तो हेलो दोस्तों, एक बार और स्वागत है मेरे चैनल पे filmi raid पे। जैसा कि मैंने बोला था कि भाई रक्षाबंधन जो कमाई होगी, चाहे Dream Girl की चाहे वो गदर 2 की, वो कमाई बताने के लिए आपको नेक्स्ट डे प्रेजेंट होऊंगा। तो लो दोस्तों, मैं आ गया हूं आपको बताने के लिए। गदर 2 ऐसी पहली फिल्म है जो लगातार 20 दिन से Box office पे राज कर रही है और ये पहली फिल्म है जो तीसरे बुधवार को बढ़िया कमाई की है। और आपको बता दूं, फिल्मी इतिहास में ऐसी पहली फिल्म है जिसने लगातार 20 दिन तक शानदार कमाई की है। और ऐसा पॉसिबल हो पाया बस एक आदमी की वजह से, तारा सिंह की वजह से, Sunny deol की वजह से, क्योंकि इनकी फैन फॉलोइंग ना आज के टाइम में भी उतनी जबरदस्त है जितनी जबरदस्त नाइन्टीज में हुआ करती थी। वो तो अलग बात है भाई साहब, इनकी पिछली सारी फिल्में फ्लॉप रही हैं। अब देखो एक बात और भी है, पिछली फिल्म जितनी भी फ्लॉप हुई हैं उनकी वजह है, उनकी वजह ये है कि ऑडियंस जिस अवतार में इनको देखना चाहती है उस अवतार में भाई साहब ये आ ही नहीं रहे थे। वो एक पर्टिकुलर क्लास के लिए मूवी बन रही थी और वो फ्लॉप हो रही थी। जब मास लेवल की और मास ऑडियंस के लिए फिल्म बनी तो देखो गदर ही गदर है। इस टाइम दो फिल्में हैं जो चल रही हैं, Dream Girl 2 और Gadar 2। आपको बता दो दोनों ही फिल्मों को फायदा हुआ है, लेकिन सबसे ज्यादा जो फायदा हुआ है वो हुआ है गदर 2 को। गदर 2 ने Dream Girl 2 से ज्यादा कमाया है, जबकि Dream Girl 2 का जो डे चल रहा है वो छठा चल रहा है और गदर 2 का चल रहा है वो बीसवां चल रहा है, और बीसवें दिन कलेक्शन भी वो छठे दिन से ज्यादा कमा रही है। देखो गदर 2 का ना कमाई के मामले में एक अलग ही रिकॉर्ड है। ये एक पहली ऐसी मूवी है जो लगातार 6 दिन तक 30 करोड़ रुपए से ऊपर की कमाई की है। और आप खुद सोचो, ऐसी बड़ी सी बड़ी फिल्में चाहे पठान क्यों ना हो, लगातार 6 दिन तक 30 करोड़ रुपए कलेक्शन नहीं किया था। और एक बात आपको गारंटी के साथ बता दूं, जवान आ रही है उसमें भी देख लो लगातार ये 25 करोड़ रुपए भी नहीं कमा सकती। चाहे कितने ही इनके Bollywood के इकोसिस्टम टिकट खरीद ले, चाहे कितनी ब्रांड कंपनियां जो हैं इनके लिए हजार हजार के टिकट खरीद ले, फिर भी उतनी कमाई नहीं कर पाएगी जितनी गदर 2 कमाई कर रही है। देखो जवान का क्रेज है नो डाउट, और जवान मैं कहता हूं कि ये हिट भी होगी, क्योंकि शाहरुख खान बेसिकली ये जो फिल्म है ना, ये Bollywood की फिल्म नहीं है, आपको बता दूं, ये मूवी पर्टिकुलर साउथ की मूवी है। क्योंकि जितने भी इसमें टेक्नीशियन है, जो आर्ट है, जो सिनेमाटोग्राफी है, जो वीएफएक्स है, जो स्टोरी लाइन है, जो स्क्रीन प्ले है, सब कुछ ए टू जेड सब कुछ साउथ का है। हर एक चीज साउथ की टेक्निक है इसमें। तो भाई साहब ये Bollywood की फिल्म नहीं है, और मैं उसे इसलिए मैं कह रहा हूँ कि ये फिल्म फ्लॉप नहीं होगी, क्योंकि साउथ हमेशा से मास ऑडियंस के लिए एक अलग लेवल की मूवी बनाता है और उसी लेवल की मूवी है ये, मास लेवल की। अब आता है गदर 2 पे। गदर 2 की फिल्म कल के दिन, रक्षाबंधन था ना, कल के दिन भी हाउसफुल रहे बहुत सारे शो और बहुत सारी लाइनें देखी गई हैं, कतारें देखी गई हैं इस फिल्म के लिए। और यही वजह है कि रक्षाबंधन वाले दिन बहुत तगड़ा जंप आया है इस फिल्म में, लगभग 80% का जंप आया है, मोर देन Dream Girl 2। और यही वजह है गदर 2 की कमाई थमने का नाम नहीं ले रही है। फिल्म ना 475 करोड़ रुपए तक पहुंच गई है, लेकिन अभी भी धीमी रफ्तार नहीं हुई है भाई साहब। और कमाई के मामले में अभी भी Sunny deol की फिल्म थकने का नाम नहीं ले रही है Box office पे। और आप ही बताओ थकेगी कैसे, जब Sunny deol खुद नहीं थकता उसकी फिल्म कैसे थकेगी। तो बात करें देखो कलेक्शन की, सबसे पहले आपको बता दूं Dream Girl 2 collection कल का क्या रहा था। Dream Girl 2 का कल का कलेक्शन था सात पॉइंट करोड़ रुपए, मतलब सात करोड़ पचास लाख रुपए। अब इसकी टोटल कमाई हो गई है उनसठ पॉइंट पचास करोड़ रुपए, मतलब उनसठ करोड़ पचास लाख रुपए। अब बात करते हैं गदर 2 का। देखो Dream Girl 2 का कलेक्शन कल का कितना था, सात करोड़ पचास लाख रुपए ना। लेकिन आपको बता दूं गदर 2 का कल का कलेक्शन कितना था। कल का कलेक्शन था भाई साहब आठ करोड़ रुपए साठ लाख रुपए, और इसी साथ इसकी कमाई हो गई है चार सौ चौहत्तर पॉइंट पैंतीस करोड़ रुपए, चार सौ चौहत्तर करोड़ पैंतीस लाख रुपए। जिस हिसाब से गदर 2 कलेक्शन चल रहा है, जिस हिसाब से कमाई का रफ्तार बरकरार है, उस हिसाब से लगता है भाई साहब पठान का जो रिकॉर्ड है ना, जो माइलस्टोन है, उसको ब्रेक कर देगी विद इन द टेन डेज। और थोड़ा बहुत जो क्रेज चल रहा है अभी इसका, वो चल रहा है Dream Girl 2 के साथ। देखो ऐसा है, ओ एम जी 2 भी रिलीज हुई थी, वो तो आउट होके पवेलियन जा चुकी है। अब मैदान में इस टाइम दो ही प्लेयर है, Dream Girl 2 और Gadar 2। Gadar 2 लगातार छक्के मार रही है, वहीं पर Dream Girl 2 भाग भाग के एक आध रन लेके अपना किसी तरह से शतक पूरा करने के चक्कर में है। अब इसका शतक पूरा हो पाता है कि नहीं हो पाता है वो देखो भविष्य बताएगा। मैं आपको बता दूं शतक इसका पूरा नहीं हो पाएगा, क्योंकि अब जो ये वीक चलेगा वो बहुत ही क्रूशल चलेगा। एक तारीख से भी बहुत सारी फिल्में वेब सीरीज रिलीज हो जाएंगी। रह गया गदर 2, इसका देखो क्रेज अभी खत्म नहीं होता, क्योंकि अभी भी जो क्रेज है इसका अभी बरकरार है, अभी भी चलेगी, कम से कम दस दिन चलेगी। और आपको ये भी बता दूं, जवान रिलीज होने के बाद भी ये फिल्म कलेक्शन दो दो तीन तीन करोड़ कमाती रहेगी, और इस तरह करते करते ये फिल्म पहुंच जाएगी पठान के कलेक्शन तक। तो दोस्तों ये वीडियो यहाँ पर करते हैं समाप्त। अगले कलेक्शन के लिए बने रहो मेरे साथ, मैं आपको कल बताऊंगा। और हाँ, मूवी रिव्यू के लिए, Box Office update के लिए, ऐसे वीडियो के लिए बने रहो हमारे साथ। मैं आपको ऐसे वीडियो देता रहूंगा, आपको एंटरटेन करता रहूंगा, आपको अपडेट करता रहूंगा। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।